दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला खेल को बताने जा रहा हूँ नोटबुक मेकिंग बिजनस के बारे में नोटबुक की डिमांड हमें साब बनी रहती है क्योंकि यह हर घर में यूज होता है और इसे स्कूल चायड़् से लेकर कॉलेज में पारने वाले लोग भी यूज करते हैं तो इस विडियो में हम आपसे डिसकूस करेंगी note book making business लेटेट टॉप इस बिजनस के लिए हमें कितना space चाहिए इस के लिए कौन से machine की जरत पड़ती है इसके लिए कोश और और मेटरे शाहिए इसके लिए machine कहां से खरी देंगे तथा इसकी टेनिंग कहां से मिलेगी इस business को शुरू करने के लिए कितना investment करना होगा, इसके लिए कौन से license की जरत होगी, product बनाने के बाद इससे कहां बेचेंगे, मतलब इसकी marketing कहां करेंगे, और सबसे बड़ी बात इस business को करने से कितना मुनाफ़ा होगा, इस business को शुरू करने के लिए loan कहां से मिल सकता है, अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस business को करने के लिए हमें कितना space की जुरूत होती है, अगर आप manufacturing unit लगा करके start करना चाहते हैं, तो आप कम से कम, इसके लिए कम से कम 30 जगर की जुरूत होगी, अब आप बात करते हैं, मशीन एबम raw materials की, इस business में 14 की मशीने यूज होती है, पहला stitching machine, दूसरा cutting machine, तिसरा squaring machine और चौथा packaging machine, stitching machine में manual और automatic दोनों होता है, पहले raw materials जो यूज होता है, वो होता है, rule paper और notebook कभर, अगर आप गत्ते बाली बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए गत्ता यूज होता है, इस business में आती है, ये company सारी चीज़े available कराती है, तथा machine चिलाने की 10 भी provide करती है, अगर आप बरे लेवल पर इस business को start करना चाहते हैं, तो सारे machine वो raw materials को ले करके, कम से कम 6 से सारे 6 लाग में machine और इस तरह कुछ ही समय में notebook बनके, बिकने के लिए तयार हो जाती है, 15 से 20 मिनट के अंदर कम से कम 6 से 8 कौपिया बनके तयार हो जाती है, कौपी बनके तयार हो जाने पर इसे अवशक्ता अनुसार पैक करना पड़ता है, यदि packing की बात की जाए, तो इसे wholesale अत्वा retail के रूप में पैक किया जा सकता है, wholesale में पैक करने के लिए बड़े पैकेज बनाए जा सकते हैं, बड़े बड़े बैक्स में डीलर को अवशक्ता के अनुसार कौपी पैक किया जा सकता है, यदि retail में अपना brand सीधे सीधे उतारना चाहते हैं, तो इसके प्रती packet 6 कौपी का पैक बनाएं और विभिन स्टेशनरी दुकानों पर जाएं, और उनको अपनी कौपियों के rates बताकर आप अपनी कौपियां बेच सकते हैं, आपका business अगर चलने लगे तो उसे साबसे आप अपने machine को बढ़ा करके आप अपने production को बढ़ा सकते हैं, इसकी बाद आती है license की बाद कि इस business के लिए कौन-कौन सा license की जरूत परती है, तो इस business को सुरू करने के लिए आप अपना brand बना कर बेचना चाहते हैं, तो brand registration कराना होगा, आप बिना brand के भी नोटकों को market में बेच सकते हैं, इसके लिए आप उत्यों का अधार में अपने company को register करा सकते हैं, आप company registration करा सकते हैं, बिना company registration करा भी इस काम को सुरू कर सकते हैं, बागी बात नहीं, GST की, GST की जुरुत्ता परती हैं, जब आपका टार नुबर 20 लाग से उपर चला जाता है, उसके नीचे GST में register कराने की कोई जुरुत नहीं परती है, तो आप बिना GST के भी इस business को start कर सकते हैं, इसके आगे हम बात करते हैं कि इसकी marketing जो हम product बनाएंगे उसकी marketing कहां करेंगे, तो marketing करने के लिए अगर आप wholesaling करते हैं तो wholesaler से contact करना होगा, अगर आप retailing करना चाहते हैं तो आपको bookseller से contact करना होगा, जेनरल स्टोर से contact करना होगा, किराना स्टोर से contact करना होगा, अगर आप manufacturing unit लाकर कि अपना business start करना चाहते हैं तो आपको wholesaler से contact करना होगा, अगर आप ज़्यादा order चाहते हैं इंडिया मार्ट, ट्रेड इंडिया जास्टाइल में सेंपर कर सकते हैं और इन सब को करने के बाद आप अपना business start कर सकते हैं, इसके लिए आप एक अपना marketing start रख सकते हैं जो market को देखेगा और कम से कम दो लेवर की जरत पड़ेगी जो notebook बनाने में मसीनों को handle करते हैं, क्योंकि notebook की demand market में बहुत ही जादा होती है, इसे आप rural areas पे start करें या urban areas पे start करें, सारी जवब पे इसकी demand बहुत जादा होती है, जहां तक loan और subsidy की बात है आप सरकार की एक website PMEGP Google में type करें, उस site खूल जाएगी वहां पे आप इस business related loan के बारे में देख सकते हैं कि इसमें कितना loan मिल सकता है, कितनी subsidy मिलती है और business loan के लिए आप अपने नजदी के bank में जाके contact कर सकते हैं, कि हमें loan की जुरत है तो हमें इसके लिए कौन-कौन से document की जुरत पड़ीगी, आप सारे documents available कराएं उसके बाद आपको bank से business loan मिल सकता है, आपने अपने लान में तीह के जुछते हैं, कितनी subsidy में जादा ट्रेणिंग के भी जुछत नहीं परति दाख में जारम नहीं है। परती है एक दिन के ट्रेनिंग इसके लिए काफी हो सकता है तो अभी हमने आपको दिखाया कि इसमें कितने मसीनी उज़ होती है और ये कैसे कैसे काम करती है इस बिजनस को करना बहुत ही आसान है आप कहीं पे भी इस काम को सुरू कर सकते हैं इसके लिए तीन बंदे की ज़र आप रख सकते हो दो लेबर रखके आप अपना काम सुरू कर सकते हैं और इसमें अच्छा खासा मुनाफ़ा खमाल सकते हैं दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस वीडियो के बारे में आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं हम आपकी मदद करने के लि ही ही भी ही भी ही में दोस्तों हमारे की मों में दोस्तों आपके om सकते हैं हाव